भारत की इश्रो 14 फर्वरी को एक बहुत बड़ा कारणामा करने वाली है और इस कारणामे को वज़े से बाकिशारे देशों में टेंशन तो है ही लेकिन इस खबर की सुर्कियां अभी से बनने लगी है और सबसे पहले इसकी पुरुस्ट्री करता है वियोन न्यूस इश्रो 14 फर्वरी को आल वेदर रडार इमेजिंग सेटलाइट को लांच करेगा दो छोटी सेटलाइट होंगे इसमें इनको लांच करेगा और मैं आपको बता दू छे महिने के अंतराल और बीच में की रॉकेट लांच कातिवीदी को फिर शुरू करने के निशान में भारत चौदा फर्वरी को इस तुबे पांच बचकर उनसा मिनिट पर यह तीन उपग्रा को प्रच्छेपीत करने वाला है हाला कि ध्यान दिया जाना चाहिए कि यह सटीक लांच शमें मौसम के सिती के अधीन हो यह मौसम भारत में थोड़ा सा जाता खराब चल रहा है यह मौसम PSLV-C52-1 फृत्री अब लोकर उपग्रा है जिसको EOS-4 को लांच करेगा जिसका वजन 1710 किलोग्राम जो की 529 कि सूरित तुल्यकलिक धुरूवी कक्षा में है EOS-04 एक रडार इमेजिंग सेटलाइट है जिसे क्रीजी वानकी स्विशेपड और मिटी की नमी और जल्व इज्ञान वंबान मांचितन जिसे अनुपरोवे शभी मौसम की सिती में उच गुडवक्ता वाली शभीयों परतान करने के लिए डिजैन किया गया था और इसके लिए एक ट्वीट भी आयो है आप यह देख सकते हैं और इस ट्वीट के सिधार्त के करके हैं और उन्हें ट्वीट करके सारी चिसकी जानकारी दी थी और इश्वो के अनुसार रॉकेट की दो छोटे उपग्राओ की शाह यात्रियों के रूप में भी ले इस टू टीडी सामिल है इश्वो जो कि भारत बोटान शेकत उपग्रा इनस टूबी का अग्रदूत है इश्वो ने कहा है कि प्रक्षेंपड के लिए 25 गंटे और 30 मिनट की उल्टी गिंती प्रक्रिया 13 फर्वरी 2022 को 4 बच के 29 मिनट पर शुरू होगी लाउंज प्रतिकर इस साल के अंत में इस्वो भारत के तीसरे चंद्र अन वेच्षण मिशन चंद्र यांत्री को भी लॉंच करेगा अंत्री छेत्र को समाले वले मंत्री का अनुसार यह प्रच्चेपण अगस्त के लिए निरधारित किया गया भारत में महामारी फैलने के बाद 2020 के जो धंका बयाने वाली है 14 फरवरी को और ओल वेदर रडार इमेजिंग सेटलाइट यो लॉंच करने वाली है इससे दुनिया में तहलका अभी से मस्टना स्टार्ट होगा अपने सक्सेस्फुल मिशन को जल से जल कर पाया इसलिए आप कमेंट बॉक्स में जहिंग ज़रू मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है जो लोग चैनल पर पहली बार आये हैं जिन्होंने पहली बार विजिट किया है प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए अगर वीडियो पसंद आते हैं तो आप लाइक भी कर लीजिए और अपने कुछ फ्रेंड से साथ अगर आप आपको informative information आपको यहाँ पर best से best मिलती है तो ही आप अपने friends साथ share कीजिए